बारिश न होने का असर भी कुछ राज्यों में दिखाई दिया है। जलवायु परिवर्तन का असर देश में तो दिखाई दे ही रहा है। मसलन मानसून सीजन में भी देश के कई राज्यों में सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई है। नतीजा ये है कि खरीफ फसलों की बुआई के लिए किसानों के सामने कई तरह की चुनौतियाँ आई हैं। मौजूदा समय में उत्तर प्रदेश के कई जिलों में भी सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई है। हालात कुछ कुछ सूखे जैसे ही हैं, लेकिन सूखे का आकलन सरकारी आंकड़ों में उलझ गया है। लेकिन सूखे के यह हालात सरकारी आंकड़ों में ही छिपे हुए हैं। आलम यह है कि यूपी के सरकारी आंकड़ों का अगर सटीक विश्लेषण किया जाए तो कहा जा सकता है कि प्रदेश के 38 जिलों में खरीफ फसलों की बुआई इस बार कम हुई है। खरीफ सीजन की फसलों की बुआई और रोपाई को लेकर यूपी सरकार के कृषि विभाग ने जिले वार आंकड़े तैयार किए हैं। यूपी कृषि विभाग के इन आंकड़ों के अनुसार इस बार प्रदेश में खरीफ फसलों की बुआई और रोपाई लक्ष्य के अनुरूप अठानवे फीसदी पूरी हो चुकी है, जिसको आधार पर बनाकर प्रदेश में सूखे की घोषणा नहीं की जा रही है। यूपी कृषि विभाग की तरफ से तैयार आंकड़ों के अनुसार राज्य में खरीफ फसलों की बुआई और रोपाई अठानवे फीसदी हो चुकी है, लेकिन अगर इन आंकड़ों का जिलेवार अध्ययन किया जाए तो सूखे के हालात साफ दिखाई देते हैं। आंकड़ों के अनुसार प्रदेश के 38 जिले खरीफ सीजन की बुआई और रोपाई के लक्ष्य से चूक चुके हैं, जिसका प्रमुख कारण कम बारिश की वजह से सिंचाई का संकट है। उधर यूपी में कम बारिश की वजह से तो जो जिले बुआई और रोपाई के लक्ष्य से पिछड़े हैं उनमें सबसे आगे इटावा है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यूपी कृषि विभाग के आंकड़ों के हवाले से कहा गया है कि इटावा में पचास हजार हेक्टेयर में बुआई और रोपाई का लक्ष्य था, जिसके विपरीत तैंतालीस हजार हेक्टेयर में ही धान रोपा गया है। इसी तरह मिर्जापुर, सोनभद्र, मऊ, लखनऊ, सुल्तानपुर, अमेठी ऐसे कई राज्य हैं जहां पर खरीफ फसलों की बुआई और रोपाई लक्ष्य से चूकने वाले जिले हैं। प्रभावित किसानों को तेरह हजार रुपये एकड़ देने का भी प्रावधान सरकार की तरफ से किया गया है। प्रदेश के नियमों के अनुसार जिन जिलों में सूखे की वजह से फसलों की बुआई और रोपाई प्रभावित है, उन जिलों के किसानों को तेरह हजार रुपये प्रति एकड़ की दर से राहत राशि देने का प्रावधान है। वहीं फसल बीमा करवाने वाले किसानों को भी मुआवजा देने का प्रावधान किया गया है। Bureau report, market times TV.